नमस्कार, Pushp Lata kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ makhane ki sabji तो देर ना करते हम प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। उसके लिए मैंने दो टमाटर, दो प्याज, एक शिमला मिर्च धुल के काट रखी हूँ और एक बाउल मैंने मखाने ले रखी हूँ। टमाटर को मैं मिक्सी में पीस लेती हूँ। और ये कुछ मसाले देख लेते हैं। चार पांच मैंने लाल मिर्च ले रखी हूँ, जीरा, दो बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा, काली मिर्च, दो तीन लौंग, इनको मैं पीस के तैयार कर लेती हूँ। और ये मैंने कुछ मटर छील के ले रखी हूँ। और कढ़ाई जो मैंने पहले से ही रख दी थी गैस पे, जो कढ़ाई है गर्म हो चुकी है, अब उसमें मैं मखाने को डाल दी हूँ और मखाने को मैं गरम कर लेती हूँ। इसे भूनना नहीं है, सिर्फ गरम करना है। और मखाने जो है मैंने गरम कर ली, अब इसको मैं निकाल लेती हूँ। और अब इसमें मैं दस से पंद्रह काजू डाल रखी हूँ, काजू को मैं भून लेती हूँ। और ये भी भुन चुके हैं, अब इनको भी मैं निकाल लेती हूँ। और अब कढ़ाई में मैं तीन चम्मच खाने वाले चम्मच से तीन चम्मच मैं तेल डाल देती हूँ। और तेल जो है गर्म हो चुका है, अब इसमें मैंने काटी हुई प्याज जो थी उसको मैं डाल देती हूँ। इनको भी मैं फ्राई कर लेती हूँ। और प्याज जो है फ्राई हो चुके हैं, अब इसको मैं निकाल लेती हूँ। और सभी प्याज को मैंने निकाल ली हूँ। और अब इसमें मैं शिमला मिर्च को डाल के फ्राई कर लेती हूँ। और शिमला मिर्च भी फ्राई हो चुकी है, अब इसको मैं निकाल लेती हूँ। और जो तेल बचा हुआ उसमें मैं एक छोटा चम्मच जीरा डाल देती हूँ। और जीरा जो है चटक गया, चटक रहा है। अब इसमें मैं लहसुन और अदरक का पेस्ट डाल देती हूँ और इनको भी मैं भून लेती हूँ। इनको चलाते हुए मैं भून लेती हूँ। और ये भी भून चुके हैं। अब इसमें मैं जो पीसी हुई थी मसाला उसको मैं डाल दी हूँ। अब इसको भी मैं चलाते हुए भून लेती हूँ। और एक छोटा चम्मच इसमें मैं हल्दी डाल देती हूँ। और सभी को मैं मिला लेती हूँ। और जो मैंने टमाटर पीस के तैयार किया था उसको भी मैं इसमें डाल दी हूँ। अब इसको भी मैं भून लेती हूँ। और ये मसाला जो है भून चुके हैं। और इसमें मैं एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च डाल दी हूँ। इसको भी इसमें मैं मिला लेती हूँ। अब इनको भी मैं मिला दी अच्छी तरह से।
अब मसाले में मैं दो चम्मच फ्रेश दही डाल देती हूँ और इनको भी मैं चलाते हुए अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। इसको अच्छी तरह से मैं मिला ले रही हूँ। और मसाला जो है भुन के तैयार हो चुका है। अब इसमें मैं मटर डाल देती हूँ, क्योंकि मटर जो कच्ची है इसी के साथ थोड़ी भुन जाएगी। और जो मैंने फ्राई कर रखी थी शिमला मिर्च, इसको भी मैं डाल दूँगी। और जो मैंने प्याज फ्राई करी थी उसको भी मैं डाल दूँगी। आप चाहे तो ग्रेवी तैयार करने के बाद आप डाल सकते हैं। और इसको मैं अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। इसको भी मिलाते हुए मैं अच्छी तरह से भून ली हूँ। दही को मिलाते हुए भुनना बहुत ज़रूरी होता, नहीं तो फट जाती है। अब इसमें मैं मखाने को डाल देती हूँ। और आप देख सकते हैं ठंडा होने के बाद कितना क्रिस्पी हो चुका है मखाने। और अब इसे मैं मिला लेती हूँ। अब मिलाने के बाद इसमें मैं पानी डाल देती हूँ। पानी मैंने पहले थोड़ा सा ही डाली हूँ, अगर मुझे लगेगा तो थोड़ा सा और डालूँगी, नहीं तो मैं इतना ही रहने देती हूँ। पर अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी और डाल लेती हूँ, बस मुझे पानी इतना ही चाहिए था। और इसको मैं मिला लेती हूँ। और इसमें मैं स्वाद अनुसार नमक डाल देती हूँ। और नमक को भी इसमें मैं मिला देती हूँ। अब इसे मैं पका लेती हूँ। और आप देख सकते हैं मखाने जो है पक चुके हैं। अब इसमें मैंने दूध की फ्रेश ऊपर की मलाई मैंने डाल दी हूँ। आप चाहे तो क्रीम भी डाल सकते हैं। इसको मैं मिला लेती हूँ और दो मिनट के लिए इसे मैं बस पकाऊंगी, क्योंकि इसमें को डालने के बाद ज़्यादा पकाना नहीं रहता है। और इसमें बस मैं काजू जो मैंने भून के रखी थी उसको भी मैं इसमें डाल देती हूँ, ये भी थोड़ा पक जाएगा। और आप देख सकते हैं makhane ki sabji बनके तैयार हो चुकी है। अब इसको मैं बंद कर देती हूँ और इसको मैं सर्व कर लेती हूँ। और आप देख सकते हैं makhane ki sabji को मैंने सर्व कर ली हूँ। अगर आपको makhane ki sabji की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। अगर कोई कमियाँ है तो कमेंट करके बताइए। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। नमस्कार।